अपने घर आते हैं, अपने पत्नी और बच्चों के बीच बैठते हैं, धन वैभव भव वैभव भरते हैं। संसार में खाने की वस्तुएँ जितनी भी प्रतिपादित होती हैं, सब किसानों के द्वारा ही होती हैं, उत्पादित होती हैं। हम राज्य लिए मरते हैं, फिर वही ऊपर वाली बात कवि कहते हैं। वे गोधन के धनी उदार, कवि ये कहते हैं कि गोधन, इसका मतलब हुआ गाय रूपी धन, गाय रूपी धन, उनको सुलभ सुधा की धार, सुधा की धार से मतलब दूध से है। यहाँ किसान देखिए दूध निकाल रहा है, ये गाय उसकी अपनी गाय है, इसको गोधन कहा है और इससे निकलने वाले दूध को सुधा यानी कि अमृत की धार कहा है। सहनशीलता के आगर वे श्रम सागर तरते हैं, वे अत्यंत सहनशील होते हैं। सहनशील कौन होता है? कृषक अत्यंत सहनशील होते हैं। वे कठिन परिश्रम करके आ, सारी चीज़ें उत्पन्न करते हैं। हम राज्य लिए मरते हैं। हमारे और उनमें ये फ़र्क है कि हम जो बुद्धिजीवी वर्ग हैं वो राज्य के लिए अत्यधिक संपन्नता के लिए मरते हैं, लेकिन हम विपन्न ही रहते हैं किसी न किसी स्थिति में, हमसे ज़्यादा संपन्न तो किसान होते हैं। यदि वे करें उचित है गर्व, अगर वो घमंड भी करते हैं, गर्व भी करते हैं, तो उनका गर्व करना उचित है। बात बात में उत्सव पर्व, हर आ, मौसम में उनका कोई ना कोई त्यौहार आता है, कोई ना कोई उत्सव मनाते हैं। हमसे प्रहरी रक्षक जिनके वे किससे डरते हैं, हमसे प्रहरी रक्षक जिनके वे किससे डरते हैं। हम राज्य लिए, हमारे जैसे जिनके प्रहरी और रक्षक हो वो किससे डरेंगे। हम राज्य लिए मरते हैं। हम राज्य के, हम बुद्धिजीवी वर्ग जो हैं वो राज्य के लिए मरते रहते हैं। करके मीन मेख सब ओर, किया करें बुधवाद कठोर, किया करें बुधवाद कठोर। शाखा में बुद्धि तज करवे मूल धर्म धरते हैं। हम राज्य लिए मरते हैं। हमारे, हमारा काम क्या है? हम चारों तरफ कमियां निकालते हैं, सबके, सब में मीन मेख निकालते हैं और अपने आप को बुद्धिमान साबित करने में लगे हुए होते हैं। शाखा में बुद्धि तजकर विचारों की बुद्धि की भिन्नता को भूल करके वे धर्म अपने मूल में, अपने जड़ में धर्म को धारण करते हैं। हम राज्य लिए मरते हैं। फिर वही पंक्ति दोहराई गई है कि हम जो बुद्धिवादी व्यक्ति हैं वो राज्य के लिए मरते हैं। होते कहीं वहीं हम लोग, कौन भोगता फिर ये भोग, उन्हीं अन्नदाताओं के सुख आज दुख हरते हैं। हम राज्य लिए मरते हैं। लास्ट वाले वाले पंक्तियों में कवि जो है पुनः उनकी महत्ता का वर्णन करते हुए कहता है कि होते कहीं वहीं हम लोग, हम लोग भी अगर वहीं होते तो फिर कौन ये भोग।